हेलो डियर स्टूडेंट्स, मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही है? रिप्लाई करिएगा। गुड इवनिंग सभी को, सभी विद्यार्थियों को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को। एक बार रीट के महासमर के अंदर आज शिक्षा मनोविज्ञान का पहला प्रश्नोत्तर सत्र हमारा है और परीक्षा तक ऐसे बहुत सारे सत्र होंगे। आप लोग एक बार अपने मित्रों के बीच शेयर कर दीजिए, अपने मित्रों के बीच में एक बार सभी विद्यार्थी शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा। धाऊ कुमारी, रमेश बिश्नोई, रामा चौधरी, जसनाथ सुथार, दिनेश डाबी, मीरा चौधरी, कर्णावत टाक, कुसुम्बी कुमारी, जमुना चौधरी, मीरा जाखर, ज्योति शर्मा, आर के सारन, पुखराज, मांगाराम, गुमान राम, नरेंद्र सिंह, लगातार सभी विद्यार्थी जुड़ रहे हैं, लगातार सभी विद्यार्थी जुड़ रहे हैं। प्रदीप गोस्वामी, ललित डुगर, जैनायुष बीजावर, भगवती बिश्नोई, ध्यान दे, सभी विद्यार्थी लगातार जो है वो जुड़ रहे हैं। सुंदर सारन बिश्नोई, देवेंद्र सोलंकी, लक्ष्मी चौधरी, चिम्मा राम जी सारन बिल्कुल आ गए हैं। दिनेश बिसाला, खेताराम जी चौधरी, टीकम चंद बाड़मेर, मांगी डौकिया खड़ीन, अलची सुथार, चौधरी बीएल। हाँ, तमाम विद्यार्थी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आप सभी का। रीट के इस रण में कमेंट इतनी तेजी से रफ्तार से जा रहे हैं सामने कि मुझे रोकने के लिए अपने मोबाइल पर कमेंट्स को पढ़ना पड़ रहा है। विद्यार्थियों गौर करिएगा, बहुत बढ़िया शिक्षा मनोविज्ञान का ये रण, गौर करिएगा, रीट का महारण महासफर। और हमारे जांबाज योद्धा घर पर बैठे अपने मोबाइल को हॉरिजॉन्टल मोड पर रख के और कानों में ईयरफोन डालकर और शिक्षा मनोविज्ञान के इस लाइव सत्र का लाभ जरूर उठाइएगा और अपने मित्रों तक भी इस लाभ को पहुंचाने का प्रयास करिएगा। शिक्षा मनोविज्ञान की बाल विकास की बड़ी गूढ़ चर्चा प्रश्नों के माध्यम से शिक्षा मनोविज्ञान के सत्र में होने वाली है। विद्यार्थियों, कोशिश केवल सवाल ही नहीं कराना है, केवल उत्तर ही नहीं कराना है, बल्कि सवाल और उत्तर के माध्यम से साइकोलॉजी का निचोड़ निकालना है कि रीट के महारण में कुछ बेहतर कर पाए, कुछ बढ़िया कर पाए। विद्यार्थियों, जो लोग भी देख रहे हैं।
आपको ध्यान हो, आज ज्ञान पंचमी का दिन है, जिसको हम लाभ पंचमी भी कहते हैं और जिसको हम शोभा पंचमी भी कहते हैं। विद्यार्थियों, ज्ञान पंचमी, लाभ पंचमी, शोभा पंचमी, बहुत सारे नामों से आज के दिन को हम जानते हैं। ये कार्तिक शुक्ल पंचमी का बहुत ही पावन पर्व है। आज हमारे राजस्थान में अगर हमारा पड़ोसी स्टेट गुजरात पर नज़र डालेंगे तो ये दिन बड़ा महत्वपूर्ण। वहाँ दुकानें भी दीपावली पर जब बंद होती है तो वो अपने प्रतिष्ठान लाभ पंचमी के दिन से प्रारंभ करते हैं। तो आज बहुत ही पावन पर्व है और माँ सरस्वती को आप सभी लोग आज आंख बंद करके उनको याद करके और माँ को आराधना कर लेना। और अगर कहीं आपके घर में माँ सरस्वती की तस्वीर है तो एक छोटी सी कॉपी और एक पेन माँ को जो है समर्पित कर देना, आप सभी लोगों का भला हो जाएगा। विद्यार्थियों गौर करिएगा, क्योंकि आज माँ शारदे का दिन ज्ञान पंचमी का दिन है। माँ शारदे का एक दिन बसंत पंचमी भी है, तो ये दिन भी हम माँ शारदे को चढ़ाते हैं कॉपी और पेन। तो कॉपी और पेन माँ शारदे को जरूर समर्पित कर दीजिएगा आज के दिन, और माँ शारदे का वरदहस्त रहेगा तो निश्चित रूप से आप सब रीट के महारण के अंदर सफल हो जाओगे। विद्यार्थियों, उम्दा ढंग से सभी लोग लगातार जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। और रीट के महारण में कई विद्यार्थियों के लगातार संदेश आ रहे थे, सर शिक्षा मनोविज्ञान की थोड़ी सी चर्चा करी जाए। थोड़ी क्यों, बहुत ज़्यादा चर्चा करेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे। और मुझे लगता है साइकोलॉजी के प्रश्नोत्तर सत्र में भी जो विद्यार्थी कंटिन्यू रहेगा, प्रश्नोत्तर सत्र आपको जानकारी हो, ये बहुत उम्दा लाभ आपको शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में देने वाला है। मैं बहुत ज़्यादा बात आज नहीं करूंगा क्योंकि हम पहला सत्र है और शिक्षा मनोविज्ञान का ऐसा सत्र है जिसमें जितने सवालों का हम लक्ष्य रखें उतने सवाल भी नहीं हो पाएंगे, क्योंकि मेरा उद्देश्य सवालों की संख्या बढ़ाना नहीं, सवाल में आए हुए हर कंटेंट और हर कन-, हर कंसेप्ट को समझाना है। विद्यार्थियों, आज का पावन दिन मैंने चुना है ज्ञान पंचमी का, लाभ पंचमी का, आप लोगों तक पहुंचने के लिए, रीट के महारण में शिक्षा मनोविज्ञान में अपनी बात को आपके सामने रखने के लिए। और मुझे उम्मीद है, पूरा भरोसा है कि आपको जो मैं शिक्षा मनोविज्ञान में पढ़ाऊंगा, आप शिक्षा मनोविज्ञान का, बाल विकास का, शिक्षण विधियों का निश्चित रूप से रीट के महारण में फायदा उठा पाएंगे। विद्यार्थियों, बहुत आप लोगों की इजाज़त लेके और मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूं, जरा ध्यान दें। और पहला प्रश्न आप लोगों के सामने आ रहा है, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रश्नोत्तरी एक का पहला प्रश्न। कार्ल रोजर्स के अनुसार कुसमायोजन का आधार वैषम्य है। वैषम्य, ध्यान दीजिएगा, कुसमायोजन का आधार वैषम्य है। जब सवाल आवे आप पांच दस सेकंड आपके पास है, हर सवाल के बाद आप उत्तर दे सकते हैं। गौर करिएगा।
पहला सवाल है कार्ल रोजर्स। कार्ल रोजर्स महोदय, जिनकी चर्चा मैंने यहां पर करी है, मैं बताना चाहूंगा अमेरिका के मशहूर मनोवैज्ञानिक कार्ल रोजर्स, अमेरिका के मशहूर मनोवैज्ञानिक कार्ल रोजर्स और कार्ल रोजर्स जिनको मानवतावादी मनोवैज्ञानिक के रूप में हम लोग जानते हैं, जिनको मानवतावादी मनोवैज्ञानिक के रूप में हम लोग जो है वो जानते हैं। और विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, मानवतावादी मनोवैज्ञानिक के रूप में कार्ल रोजर्स जिनकी ख्याति रही, इन्होंने एक सिद्धांत दिया था व्यक्तित्व के संदर्भ में, कुसमायोजन के संदर्भ में। आपको जानकारी हो, इनकी थियरी, इनकी मानवतावादी थियरी के अंतर्गत वास्तविक स्व और आदर्श स्व की थियरी, हमारे बहुत सारे विद्यार्थी यहां पर उत्तर दे रहे हैं, लगातार आंसर आ रहे हैं। विद्यार्थियों गौर करिएगा, दो नंबर, दो नंबर, दो नंबर, बहुत सारे स्टूडेंट दो नंबर दे रहे हैं। गोवर्धन सऊ, किस्तूरी सेन तीन नंबर कह रही है, किस्तूरी सेन तीन नंबर कह रही है स्व और वातावरण। हुक्माराम दो नंबर कह रहे हैं, पार्वती बिश्नोई दो नंबर कह रहे हैं, लक्ष्मण बुनकर ये तीन नंबर कह रही है, ज्योति शर्मा बी, सुरेश कुमार जी दो। बहुत सारे स्टूडेंट आप में से दो नंबर उत्तर दे रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि आंसर आप सभी के आएंगे, आपको अपना स्वमूल्यांकन भी करना है। मैं कुछ एक नाम जरूर पढ़ूंगा, लेकिन आपको जो मैं कंटेंट समझाऊं उस कंटेंट को निश्चित रूप से अपने दिमाग में, अपने मस्तिष्क में और अपने दिमाग में इतना बिठा लीजिए कि ये सीधा परीक्षा में फायदा करे। और विद्यार्थियों, जिस सब्जेक्ट की चर्चा हम लोग कर रहे हैं, आपको जानकारी हो, जिस साइकोलॉजी के ऊपर हमारी बात हो रही है, ये साइकोलॉजी निश्चित रूप से कंटेंट इसका जो है वो एप्टीट्यूड बेस का कंटेंट रहता है। जो विद्यार्थी ये सोचता है कि मैं साइकोलॉजी के क्वेश्चन रट के जाऊंगा और परीक्षा में सही करके आऊंगा, ये उसकी भारी भूल है, क्योंकि कंटेंट बेस्ड के साथ में हमको एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है। इसलिए हमारे अंदर साइको केवल पढ़ना नहीं है, उसके तथ्य याद नहीं करने हैं, उसको दिमाग में, दिलो दिमाग में पूरा जो है वो फिट करना है, उसका कॉन्सेप्ट अपने दिमाग में बिठाना है। विद्यार्थियों, ये शख्स जिसकी मैंने बात की है, कार्ल रोजर्स, यूएसए के बहुत मशहूर साइकोलॉजिस्ट रहे। और बात अगर कार्ल रोजर्स की होती है, देखिए केवल उत्तर पर ध्यान मत दीजिएगा, उत्तर के साथ साथ जो मैं समझाऊं उस पर भी ध्यान दीजिएगा। कोल्ड कार्ल रोजर्स अमेरिका के मानवतावादी मनोवैज्ञानिकों के अंदर, मानवतावादी सिद्धांत के समर्थकों में सबसे अग्रणी नाम कार्ल रोजर्स का आता है। विद्यार्थियों, कार्ल रोजर्स महोदय जिन्होंने वास्तविक स्व और आदर्श स्व, ध्यान दीजिएगा, एक है आदर्श स्व और एक है वास्तविक स्व।
स्व का मतलब वैसे होता है अपना, स्व का मतलब होता है अपना, लेकिन फिर वास्तविक स्व और आदर्श स्व, इस कॉन्सेप्ट का मतलब क्या हुआ? विद्यार्थियों, आदर्श स्व अपन कहते हैं ना कि आदर्श मतलब ये मेरे लिए मॉडल थिंग है, मैं ऐसा करना चाहता हूं, मुझे खुद के बारे में ये करना है। और वास्तविक स्व जो हम वास्तव में है, गौर करिए, एक अवधारणा जिसकी मैं चर्चा कर रहा हूं, एक तो है आदर्श स्व मतलब हम खुद के बारे में क्या चाहते हैं, और एक है वास्तविक स्व। हम आदर्श स्व को ज्ञान करना चाहते हैं, लेकिन हम आदर्श स्व को पूरा ज्ञान कभी नहीं कर पाते। आज आपको जानकारी हो, आप सुबह से लेकर और चार घंटे लगातार पढ़ते हो, आप में से कोई भी विद्यार्थी ये नहीं चाहेगा कि मैं सौ में से अस्सी परसेंट याद करूं। आपकी सबकी ख्वाहिश क्या होती है, सौ में से सौ परसेंट याद होना चाहिए। यानी हमारी ख्वाहिश तो है सौ में से सौ परसेंट, लेकिन याद होता है अस्सी परसेंट, बीस परसेंट न चाहते हुए भी हम क्या हो जाते हैं, भूल जाते हैं। तो वास्तविक स्व और आदर्श स्व, आदर्श स्व का मतलब है जो हम चाहते हैं खुद के बारे में, जो हमारी ख्वाहिश है उसको हम कहते हैं आदर्श स्व। ध्यान दीजिए, जो खुद के बारे में हम चाहते हैं, यानी हम अपने बारे में क्या, क्योंकि देखिए जिंदगी में हमने अपने लक्ष्य सेट किए हुए हैं। आज आप में से जो भी रीट के रण में बैठेगा, लक्ष्य तो सबका यही है कि मैं रीट में सफल हूं, लेकिन हर विद्यार्थी रीट के अंदर सफल नहीं होगा। कुछ विद्यार्थी अच्छे अंकों से, कुछ विद्यार्थी बॉर्डर पे जाके भी सेलेक्ट होगा, कुछ विद्यार्थी सेलेक्ट नहीं भी होंगे। तो ऐसा तो है नहीं कि हंड्रेड परसेंट आज लाखों स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं तो लाखों सफल होंगे, लेकिन चाहते तो हम सभी यही है कि ज्यादा से ज्यादा सफल हो। आपको ध्यान हो, आदर्श स्व का मतलब है हम क्या चाहते हैं अपने बारे में, और वास्तविक स्व का मतलब है हमें अपने बारे में क्या, वास्तव में हम क्या है। ध्यान दीजिएगा, व्हाट वी रियल, वास्तव में हम क्या है। तो वास्तव में जो हम है वो तो है वास्तविक स्व, लेकिन हम खुद के बारे में क्या चाहते हैं वो है आदर्श स्व। और इनके बीच में जितना वैषम्य होगा, इनके बीच में जितनी विषमता होगी, इनके बीच में जितनी खाई होगी, जितना अंतर होगा, उतना ही फ्रस्ट्रेशन, उतना ही मेला एडजस्टमेंट, उतना ही कुसमायोजन होता है। विद्यार्थियों ध्यान दीजिए, आपको ध्यान हो पहले ऑप्शन में इदम और पराहम, पराहम मतलब सुपर ईगो, तो इदम सुपर ईगो ईगो ये बात है तो फ्रायड महोदय ने करी है। विद्यार्थियों ध्यान दे, चेतन और अचेतन ये बात भी सिगमंड फ्रायड ने करी है, लेकिन कार्ल रोजर्स ने जो बात करी वो वास्तविक स्व और आदर्श स्व की बात करी। वास्तविक स्व यानी कि हम वास्तव में क्या है, खुद के बारे में हमें क्या पता है, और आदर्श स्व हम खुद के बारे में क्या चाहते हैं। आज हमारी ख्वाहिश जितनी होती है हमें उतना कभी प्राप्त नहीं होता। मैं चाहता हूं कि साल के अंदर एक करोड़ रुपए कमाऊं, मैंने बिजनेस किया, बिजनेस में पैसा लगाया, मैं साल में एक करोड़ कमाऊं, लेकिन एक करोड़ की जगह अस्सी लाख भी कमा सकता हूं और एक करोड़ की जगह अस्सी रुपए भी कमा सकता हूं। अगर अस्सी लाख कमा लिए तब तो मेरा वैषम्य कम है, कुसमायोजन इतना नहीं होगा, लेकिन अस्सी रुपए ही कमाए कुसमायोजन बहुत ज्यादा होगा, क्योंकि मैंने बिजनेस तो एक करोड़ सोच के लगाया था और अस्सी रुपए नहीं मिले। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जितनी बड़ी खाई होगी, जितना बड़ा वैषम्य होगा, उतना ही कुसमायोजन फैलेगा। विद्यार्थियों, सवाल कम हो संख्या में उसकी चिंता मत करना, समझ में आए उसकी चिंता जरूर करना। गौर करिएगा, मैं उम्मीद करता हूं आप सभी विद्यार्थियों को यह पहला क्वेश्चन बड़े अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बढ़िया विद्यार्थियों, गौर करिए, और निश्चित रूप से आप लोगों का जो स्नेह है वो मुझे रीट के महारण के अंदर साइकोलॉजी के क्वेश्चन सेशन में खींच लाया है। विद्यार्थियों, दूसरे सवाल पर आ रहा हूं। दूसरा सवाल है, निम्न में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को, ध्यान दीजिए, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को कौन सबसे उपयुक्त रूप में प्रदर्शित करता है? सबसे बेस्ट, सबसे बेटर विकल्प बताइए इसके अंदर कि निम्न में से कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे उपयुक्त रूप में प्रदर्शित करता है। आपको ध्यान हो, इसमें आपको चार चीजें पहले दे रखी है। धनात्मक विज्ञान है, नियामक विज्ञान है, व्यवहारगत विज्ञान है और अनुप्रयुक्त विज्ञान है। व्यवहारगत की जगह व्यवहारिक विज्ञान भी लिख सकते हैं, व्यवहारिक मनोविज्ञान भी लिख सकते हैं। धनात्मक है, नियामक है, व्यवहारगत है और अनुप्रयुक्त है। लेकिन विकल्प आपके ये नहीं है विद्यार्थियों। विकल्प के लिए थोड़ा सा इस पेपर को ऊपर कर रहा हूं, केवल अ और स, अ ब और स, स और द, अ स और द। अब बताइए इसमें से कौन सा विकल्प ज्यादा समीचीन है, कौन सा विकल्प ज्यादा बेटर है? आपको यह बताना है कि अ ब स और द में से कौन सा जोड़ा इन चार विकल्पों में हम ले कि वो ज्यादा उपयुक्त हमारे लिए फिट होगा। बहुत सारे स्टूडेंट चार नंबर कह रहे हैं, संजय जोगी चार नंबर, सलाम इंडिया तीन, पार्वती बिश्नोई चार, नेमाराम गढ़वीर चार, विशाल चार, खेराज राम सेवर चार, जोगराज बेनीवाल चार, अलची सुतार चार, वालाराम देवासी चार, रमेश गोरा चार, सभी चार, सभी चार। क्या बात है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया कर रहे हो। ये सवाल तो गोद डाला आप सभी ने, बहुत बहुत ध्यान दीजिएगा। कौन सा शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को सबसे बेटर प्रदर्शित करता है? धनात्मक, व्यवहारगत, नियामक और अनुप्रयुक्त। विद्यार्थियों, शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में जब हम चर्चा करते हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा, पहला जैसे दिया कि धनात्मक विज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान बिल्कुल धनात्मक है, सकारात्मक है। ध्यान दीजिए, पॉजिटिव साइंस है। शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? सकारात्मक है। आज शिक्षा के क्षेत्र में मनोविज्ञान के सिद्धांतों को जब हम अप्लाई करते हैं तो एक नई शाखा जन्म लेती है जिसको हम शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं। आपको जानकारी हो, शिक्षा के अंदर मनोविज्ञान के सिद्धांतों को आपने शिक्षा की परिभाषा भी पढ़ी होगी और मनोविज्ञान की परिभाषा भी पढ़ी होगी। शिक्षा यानी कि हमारे व्यवहार में परिमार्जन की प्रक्रिया, और महात्मा गांधी ने शिक्षा के बारे में कहा है कि बालक और मनुष्य के मन, मस्तिष्क और शरीर का सर्वांगीण विकास। अगर आपने महात्मा गांधी की परिभाषा पढ़ी है तो आपने पढ़ा होगा, by education I mean and all drawing out of the best in man and child, mind, body and spirit, यानी कि मनुष्य और बालक के मन, मस्तिष्क और शरीर के सर्वोत्तम अंश की अभिव्यक्ति शिक्षा है। और अगर आपने मनोविज्ञान को पढ़ा है तो विद्यार्थियों, मनोविज्ञान पहले आत्मा के विज्ञान के रूप में, फिर मन मस्तिष्क के विज्ञान के रूप में, फिर चेतना के विज्ञान के रूप में, और वर्तमान में मनोविज्ञान खुद को व्यवहार के विज्ञान के रूप में स्वीकार करता है। विद्यार्थियों ध्यान दीजिएगा, मनोविज्ञान खुद को व्यवहार के विज्ञान के रूप में स्वीकार करता है। और आपने परिभाषाएं पढ़ी हो, वॉटसन महोदय ने मनोविज्ञान को व्यवहार का सकारात्मक और निश्चित विज्ञान कहा। जेम्स ड्राइवर ने मनोविज्ञान को वह शुद्ध विज्ञान का जो मानव और पशु के व्यवहार का अध्ययन करे। आपको ध्यान हो, स्किनर महोदय ने कहा अनुभव और व्यवहार के अध्ययन का विज्ञान है। और विद्यार्थियों मैकडूगल कहते हैं कि आचरण और व्यवहार का विज्ञान है मनोविज्ञान। ये सब आपने पढ़ा है। लेकिन मनोविज्ञान देखिए, वॉटसन की परिभाषा क्या है? मनोविज्ञान सकारात्मक। तो यहां शिक्षा मनोविज्ञान यह भी क्या है? सकारात्मक। क्योंकि मनोविज्ञान के सिद्धांतों को जब हम एजुकेशन में अप्लाई करते हैं तो विद्यार्थियों नेगेटिव बात तो नहीं है, पॉजिटिव बात है। लेकिन एक बात और गौर करिए, व्यवहारिक, देखिए हम मनोविज्ञान के सिद्धांतों को जब शिक्षा में प्रयोग में लाते हैं, मैं क्लास में पढ़ाता हूं, एक चीज को चार बार बोलता हूं। चार बार क्यों बोलता हूं? क्योंकि मुझे पता है कि मेरी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे इंडिविजुअल डिफरेंस रखते हैं। मैं क्लास में पढ़ाता हूं, शिक्षण विधि का चयन करता हूं कंटेंट के हिसाब से और मेरे विद्यार्थी के हिसाब से। मुझे लगता है मेरे विद्यार्थी को एक विधि से समझ में नहीं आया, मैं दूसरी विधि ले लेता हूं। इसका मतलब मैं मनोविज्ञान की जानकारी है तब उसका शिक्षा में क्या कर रहा हूं, उस, उस सिद्धांतों को व्यवहार में ला रहा हूं। मैं मनोविज्ञान की, आज हमको बीएड और एसटीसी में साइकोलॉजी क्यों पढ़ाई? ताकि हम उन सिद्धांतों को जब वास्तव में क्लास में जाए, हम उसको बिहेवियर में ले आए, व्यवहार में लेकर आए। तो विद्यार्थियों ये व्यवहारिक विज्ञान भी है। अनुप्रयुक्त, अनुप्रयुक्त का मतलब है अप्लाइड साइंस। ध्यान दीजिएगा, अनुप्रयुक्त यानी कि अप्लाइड साइंस। मैंने अभी कहा शिक्षा मनोविज्ञान का मतलब यही है कि मनोविज्ञान के सिद्धांतों को शिक्षा में अप्लाई कर रहे हैं, मनोविज्ञान के सिद्धांतों को शिक्षा जगत के अंदर काम में ला रहे हैं। जब मैं कह रहा हूं कि मनोविज्ञान के सिद्धांतों को शिक्षा के अंदर उपयोग में ला रहे हैं, अनुप्रयोग में ला रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, व्यवहार में ला रहे हैं, तो विद्यार्थियों ये व्यवहारगत विज्ञान भी है, ये धनात्मक विज्ञान भी है, ये।
व्यवहारिक विज्ञान, धनात्मक विज्ञान, सकारात्मक विज्ञान, अनुप्रयुक्त विज्ञान। लेकिन एक ऑप्शन है नियामक विज्ञान, ध्यान दीजिए। नियामक विज्ञान, मनोविज्ञान और शिक्षा मनोविज्ञान दोनों ही नियामक नहीं बल्कि विधायक विज्ञान है। गौर करिए, विधायक, क्योंकि देखिए शिक्षा एक होता है विधायक विज्ञान, मैं दोनों के अंदर बहुत बेसिक डिफरेंस बता रहा हूं। विधायक विज्ञान और नियामक विज्ञान में क्या अंतर है? विधायक विज्ञान कहता है कि ऐसा होता है और नियामक विज्ञान कहता है ऐसा होना चाहिए। विधायक विज्ञान तथ्यों की बात करता है, नियामक विज्ञान मूल्यों की बात करता है। देखिए मूल्य, जैसे एक बालक को ईमानदार होना चाहिए, होना चाहिए, होता है नहीं होता है कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब हम मनोविज्ञान और शिक्षा मनोविज्ञान की बात करते हैं, एक क्लास के अंदर अगर व्यक्तिगत भिन्नता का ध्यान रखते हुए शिक्षक पढ़ाएगा, बच्चे को अच्छा समझ में आएगा। एक शिक्षक शिक्षण विधि बच्चों के अनुरूप प्रयोग में लेगा तो बच्चा बढ़िया समझेगा। यानी कि कंडीशन के साथ में बिल्कुल 100% ट्रुथ वाली बातें हैं। यहां पर मूल्यों की बात नहीं, यहां पर नियमों की, तथ्यों की बात भी है। जैसे हम विकास पढ़ते हैं, बच्चे का विकास सिर से पैर की ओर होता है, मतलब होता है, आज होना चाहिए। ऐसा थोड़ी है कि जन्म लेते एक बच्चे का डेवलपमेंट सिर से हो रहा, दूसरे का पैर से हो रहा, ऐसा होगा क्या? नहीं। तो कहने का मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब हुआ कि ये विधायक विज्ञान है, नियामक विज्ञान नहीं है। और इसलिए हमारा सही उत्तर है अ, स और द. ब नहीं है, नियामक नहीं है। ये कैसा विज्ञान है? ये विधायक विज्ञान है। विद्यार्थियों गौर करिएगा, विधायक विज्ञान है ये। महत्वपूर्ण बात, वेरी इंपॉर्टेंट बात, ध्यान दीजिए, विधायक विज्ञान। नियामक विज्ञान आपको जानकारी हो, नियामक विज्ञान के अंदर ऐसे वैल्यूज कैसा होना चाहिए, ये करना चाहिए, ये होना चाहिए। शिक्षा मनोविज्ञान में अगर हम चाहिए की बात भी करते हैं ना, तो फैक्ट के बेस पे करते हैं, तथ्य के बेस पे करते हैं। आपको ध्यान हो, अगर मैं मेरी क्लास में गणित पढ़ा रहा हूं, आगमन विधि का प्रयोग करूंगा, निगमन की तुलना में बच्चे को बढ़िया समझ में आएगा तो आएगा, आता है, बिल्कुल आता है। निगमन में कम, आगमन में ज्यादा समझ में आएगा, सीधी सी बात है। आज शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर विकास का चैप्टर पढ़ते हैं, जो सिद्धांत है वो यूनिवर्सल है, बिल्कुल फैक्ट अच्छे है। जितनी थियरीज आप पढ़िए वो थियरीज अपने आप में बहुत फैक्चुअल अच्छी थियरी, वो थियरी ये कहती है ऐसा होता है तो ऐसा होगा। तो विधायक विज्ञान है, ये नियामक विज्ञान नहीं है। बिल्कुल अच्छे से आप अपने दिमाग के अंदर जहन में देखिए, केवल लाइव बैठ के हमने वीडियो देख लिया, कई देखिए लाइव देखने वाले 300 लोग हैं, लेकिन जब क्लास खत्म होती है उस समय आंकड़ा आता है 2000 लोगों ने देखा, इसका मतलब बहुत सारे स्टूडेंट तो बीच में क्या होता है स्विच हो जाते हैं, चालू करते हैं वीडियो बंद कर लेते हैं। चालू करके बंद करने वालों को फायदा नहीं मिलेगा, ध्यान देना।
आपको जानकारी हो, शिक्षा मनोविज्ञान का ये प्रश्नोत्तर सत्र प्रतिदिन नहीं भी तो कम से कम साप्ताहिक हम जरूर चलाने का प्रयास करेंगे, ताकि अच्छे से अच्छे आपके परीक्षा तक काफी टाइम है, परीक्षा के दिनों में लगातार चला सकते हैं, अभी साप्ताहिक चला सकते हैं, मगर ये क्विज सेशन आपको बहुत फायदा देगा अगर ढंग से क्लास के अंदर आप बैठ जाते हो। विद्यार्थियों, तीसरा सवाल है, फ्राइडियन पराहम प्रतिबिंबित करता है। फ्राइडियन पराहम, फ्राइडियन मतलब फ्रायड का, Freud, Sigmund Freud, Sigmund Freud का पराहम। विद्यार्थियों गौर करिए, पराहम, पराहम मतलब सुपर ईगो। मैं आपको जानकारी दे दूं, हमारे एक बहुत मशहूर साइकोलॉजिस्ट हुए जिनका नाम था मिस्टर सिगमंड फ्रायड। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना के एक साइकेट्रिस्ट, एक न्यूरोलॉजिस्ट मिस्टर सिगमंड फ्रायड थे। हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं और लगातार ये कमेंट पास होते जा रहे हैं। भजन लाल जी बिश्नोई कह रहे हैं तीन नंबर, आशा लखारा कह रही है दो नंबर। आशा जी थोड़ा सा ध्यान दीजिए सवाल के ऊपर। नैनू चौधरी तीन नंबर, धापू कुमारी तीन नंबर, कमला गोदारा तीन, गुमान राम तीन, कैलाश हुड्डा तीन, हंसराज सियाग तीन। गौर करिएगा। सुंदर सारन तीन, गुरुदेव सिंह तीन, नोजी लेघा तीन, लगातार तीन नंबर काफी लोग कह रहे हैं। मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, मिस्टर सिगमंड फ्रायड जिनका नाम यहां पर मैं लिख रहा हूं, आपको ध्यान हो ये ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना के एक बहुत ही जाने माने मनोचिकित्सक रहे और दुनिया के बाकी मनोवैज्ञानिक इनको दुनिया का सबसे गंदा मनोवैज्ञानिक कहते हैं। गंदा, डर्टी, डर्टी, क्योंकि जो बातें सिगमंड फ्रायड ने करी दुनिया के दूसरे मनोवैज्ञानिकों ने नहीं करी। छोटे छोटे मासूम बच्चों में सेक्स की भावना को देखना, छोटे छोटे मासूम बच्चों के अंदर यौन भावना को देखना, विद्यार्थियों ये काम अगर किसी व्यक्ति ने किया तो किसने किया? सिगमंड फ्रायड ने किया। सिगमंड फ्रायड ही थे जो कहते थे कि शिशु अंगूठा चूसता है उसके अंदर भी क्या है? काम भावना है। सिगमंड फ्रायड, विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, सिगमंड फ्रायड ऑस्ट्रिया के एक जाने माने मनोचिकित्सक रहे, न्यूरोलॉजिस्ट रहे। इन्होंने सपनों पर भी बात करी, इनकी किताब आई थी इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स। और विद्यार्थियों, हिटलर ने तो इनकी किताबों की कॉपी जला ली थी जर्मनी में, और हिटलर कहता था मेरे साम्राज्य में फ्रायडवाद के लिए कोई जगह नहीं। ये दुनिया के, आपको ध्यान हो, फ्रायड महोदय थे जिन्होंने कहा था कि घर में अगर लड़का पैदा होता है उसका अपनी मां के प्रति अफेक्शन ज्यादा है और घर में लड़की पैदा होती है उसका अपने पिता के प्रति अफेक्शन ज्यादा है। ये बात करने वाले मिस्टर सिगमंड फ्रायड थे।
मिस्टर सिगमंड फ्रायड, जिनके फ्रायडवाद के लिए मेरे साम्राज्य में कोई जगह नहीं, ये बात महोदय हिटलर किया करते थे। सपनों का विश्लेषण इन्होंने किया, सपनों का विश्लेषण किया, ध्यान दे, सपनों का विश्लेषण इन्होंने इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स नाम से एक बढ़िया किताब भी लिखी। सिगमंड फ्रायड की एक मशहूर पुस्तक totem and taboo, totem and taboo करके भी इनकी बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक रही। विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, इनकी एक किताब इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स के ऊपर, सपनों के ऊपर, स्वप्न विश्लेषण के ऊपर भी रही। विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, सिगमंड फ्रायड महोदय बहुत जाने माने साइकोलॉजिस्ट, लेकिन दुनिया के दूसरे मनोवैज्ञानिक इनको गंदा मनोवैज्ञानिक कहते हैं। फ्रायड महोदय ने एक अवधारणा दी थी, इदम ईगो और सुपर ईगो। इदम ईगो और सुपर ईगो की अवधारणा किसने दी थी? सिगमंड फ्रायड ने दी थी। और मैं आपको ये जो कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं दिमाग में बिठाइएगा। सिगमंड फ्रायड ने कहा, आपको जानकारी हो, जो पशु प्रवृत्ति होती है, डोरों की प्रवृत्ति होती है, एक डोर केरे जायन बैटी ठोके तो बैटी ठोकते समय ए को नहीं होचे कि मारे बैटी हूं हमले रे लागेला, ये रो मतलब है डोरों वाली प्रवृत्ति है, पशुओं वाली प्रवृत्ति है। आज देश के अंदर और दुनिया में जितने रेप केस होते हैं, जितने भी गंदे कार्य होते हैं, वो सब इस इदम प्रवृत्ति के कारण होते हैं, क्योंकि वहां आदमी अपने भविष्य पर विचार करना छोड़ देता है, उसको केवल तात्कालिक सुकून चाहिए होता है और उस सुकून के अंदर वो कर बैठता है कि अपने परिवार को भी उजाड़ लेता है और विद्यार्थियों मर्यादाओं को भी तार तार कर देता है। बहुत महत्वपूर्ण बात कर रहा हूं। इदम बिल्कुल ढोरों वाली प्रवृत्ति है, पशु प्रवृत्ति है। अगर स्कूल के अंदर, कक्षा के अंदर एक छोटा बच्चा वो किसी दूसरे बच्चे की कॉपी चुराता है और कॉपी चुराते समय उसके दिमाग में कोई विचार नहीं है, बस एक ही विचार है, उसकी कॉपी, उसकी ज्योमेट्री बढ़िया है, मुझे लेनी है, ये एकदम प्रवृत्ति। लेकिन ईगो के अंदर आदमी वास्तविकता पर विचार करता है। वही बच्चा दूसरे की ज्योमेट्री चुराए, लेकिन चुराने से पहले उसके दिमाग में एक आवे बात, यार चुरा तो लूंगा लेकिन प्रिंसिपल साहब, हेडमास्टर साहब जो भी है या सर, वो कोप, वो बस्ता चेक करेंगे और चेक करते समय पकड़ा गया तो पहले तो सर मारेंगे और घर पे मम्मी पापा मारेंगे। ये विचार आया, वास्तविकता पर विचार। ये विद्यार्थी ईगो की प्रवृत्ति, ईगो में हम वास्तविकता पर विचार करते हैं। हमारे व्यक्तित्व का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है, ईगो, ध्यान दीजिएगा। और सुपर ईगो में देवीय नैतिकता, इसको हम पराहम कहते हैं, देवीय बातें, पाप पुण्य की बातें। वही बस्ता, वही बच्चा जो दूसरे की ज्योमेट्री चुराता है और उसके सम, उस समय उसके दिमाग में ये विचार आवे, यार ज्योमेट्री चुराऊंगा लेकिन चोरी करूंगा तो भगवान माफ नहीं करेगा, अगले जन्म में कीड़ा मकोड़ा बना देगा।
विद्यार्थियों, परीक्षा के हॉल में आप रीट के एग्जाम में बैठे हो, एक बच्चे रे दिमाग में तो हूं तो नकल करीला करीला मार सारे करनो जी को करो, पकड़े जाओ पुलिस ले जाए, मारे मर्जी आज को करो, हूं तो नकल करीला। ये है एकदम। और नकल करते समय ये देखो कि सर लारे गया गेट माते मैं जो हैगा, ये है ईगो। और नकल करते समय घणो ही मौको है, सर बाहर गया रहा तो ही नहीं, मैं ईमानदार हूं, मैं भले ही रीट में फेल हो जाऊं, नकल नहीं करूंगा, नकल करना महापाप है, भगवान माफ नहीं करेगा। ये क्या, ये सुपर ईगो। विद्यार्थियों ध्यान देना, इदम ईगो और सुपर ईगो, इससे बढ़िया क्या समझोगे आप। और सुपर ईगो के अंदर कौन सी भावना है? नैतिकता की भावना है। ध्यान दीजिए, बहुत अच्छा सवाल, कम हो उसकी चिंता मत करिएगा, समझ में आ जाए उसकी चिंता ज्यादा करिएगा, क्योंकि एक चीज में कई बातें मैं आपको बता रहा हूं, गौर करिए। मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है और आप लोगों को फेवरेट लगे, इससे बढ़िया मेरे लिए सुकून कुछ नहीं होगा। चलिए गौर करिए, चौथा सवाल है, जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप स्कीमा। स्कीमा देखिए, जीन पियाजे महोदय ने कहा था कि भौतिक पर्यावरण, सामाजिक पर्यावरण, इन सबके अंदर क्या होता है, एक बैलेंस, संतुलन, और उस संतुलन के प्रारूप, प्रारूप को हम कहते हैं स्कीमा। इसका निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने के लिए नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में घटित होता है। देखो एक बात, अब ये शब्द एक जैसे ही लगेंगे आपको, सात्मीकरण, समायोजन, अनुकूलन, साम्य धारण, एक ही तरीके के शब्द लगेंगे, मगर ये सवाल सी टेट में भी पूछा गया और ये सवाल बार बार आता है, दिमाग में बिठा लीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट इसका आंसर एक नंबर दे रहे हैं, ध्यान देना, बहुत सारे स्टूडेंट इसका आंसर एक नंबर दे रहे हैं। हाँ गौर करिए, भंवरी चौधरी, पीजे गोदारा, सुरेश कुमार, कर्णावट्टा, गुमनाराम जी, एम मुकेश, भगवानाराम, आर जे अठारह अनिल, दुर्गेश बेनीवाल। गौर करिए, पूछ रहे हैं कि सर ऐप है क्या? ऐप अभी पब्लिक नहीं है, ध्यान दीजिएगा, बहुत जल्दी जब लॉन्च होगा पब्लिकली, अभी कंप्लीट बैच जो है वो ऐप पे नहीं है। दुर्गेश बेनीवाल, कर्णावट टाक गवर्नमेंट टीचर, ममता टाक, दयाल चौधरी, भजनलाल बिश्नोई, इमरती सियोल, राणा टीकम, गुमनाराम भांभू, भंवरी चौधरी, धापू कुमारी, बहुत सारे स्टूडेंट एक नंबर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया, गजब। रीट के महारण में इस बार तो धुआं धुआं करने वाले हैं सारे स्टूडेंट, बिल्कुल गौर करिएगा, बहुत बढ़िया ढंग से समझ जाना। वर्तमान योजना के अनुरूप बनाने के लिए नई जानकारी में संशोधन और नई के आधार पर पुरानी में संशोधन। हूं एक एग्जाम्पल दियो, वो एग्जाम्पल दिमाग रे में बिठा दिया। देखो एक बात, अपे बाड़मेर रे कॉलेज रे में पढ़ो, ठीक है, बाड़मेर कॉलेज में हाजरी मान लो नहीं ले तो कदे कदे जाता होला, कदे गया तो ठीक, कदे नहीं गया तो ठीक। मान लो अपनो एडमिशन कोई बढ़िया जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी में हो और वो तो सिस्टम है कि डेली हाजिरी अटेंडेंस बहुत जरूरी है, ना आनो पड़े, ना आठ आठ घंटा बहनो पड़े, पांच पांच घंटा बहनो पड़े। हमें वो बे चीज है, वो थी यूनिफॉर्म पेरे आनी अपने थी मर्जी आज कोई यूनिफॉर्म पेरो। तो हमें वर्तमान योजना के अनुरूप बनाने के लिए नई जानकारी में संशोधन, मतलब अपे कदे आता कदे नहीं आता, तो अपे वो थी गया, अपे वो नहीं अपो जेड़ो कियो रो, अपे तो आता जेड़ा हो लेकिन अपे वो नहीं अपो, अपो जेड़ो कर दो। एक तो यह चीज है, और बीजी चीज की है कि नए रे हिसाब अपने में संशोधन करो। वो तो सिस्टम देखियो अपे हुए जेड़ा हुआ रहा, ठीक है नी, अपे हुए जेड़ा हुआ रहा, अपे रोज जान लगा, अपे रोज यूनिफॉर्म में जान लगा, अपे रोज पढ़न लगा, अपे रोज क्लास में बैठन लगा। तो ये तरीके हूं वर्तमान योजना के अनुरूप बनाने के लिए नए में संशोधन और नए के आधार पर पुराने में संशोधन। तो वर्तमान के आधार पर नए में संशोधन ये तो है सात्मीकरण, और नए के आधार पर आपको जानकारी हो पुराने में संशोधन ये है समायोजन यानी एकोमोडेशन। मेरी एक बात कान खोल कर सुनना, इस सवाल के लिए आप अंग्रेजी का टर्म याद कर लो, आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, एजिमिलेशन एंड एकोमोडेशन। अगर मान लो समानांतर शब्द भी आया तो एजिमिलेशन एंड एकोमोडेशन ध्यान रखना। वर्तमान के आधार पर नए में संशोधन यह है एजिमिलेशन, और नए के आधार पर पुराने में संशोधन यह है एकोमोडेशन। एक है सात्मीकरण और एक है समायोजन। बहुत कठिन थियरी है जीन पियाजे की, लेकिन परीक्षा में हंड्रेड परसेंट सवाल पूछा जाएगा, ध्यान रखना। बहुत बढ़िया। स्कूल में टीचर बनने पर पुराने टीचर के टाइम को बदलना, बिल्कुल देखो एक तो आदमी बिल्कुल टाइम और पंक्चुअल है, प्रिंसिपल बने जावे तो मास्टर हैंग पेल टाइम आते कोनी आता। एक तो एड़ो प्रिंसिपल है जो हैंगोना टाइम मत पाबंद करे, और बीजो एड़ो है कि प्रिंसिपल आप ही वो मास्टर जेड़ो वेरो, ए बे चीजों है, ध्यान दया। एक तो अपे के जाऊं ना अपो जेड़ा करो, एक मतलब अपो जेड़ा करो मतलब अपने हिसाब नई स्थिति में संशोधन कियो रो, और एक नए रे हिसाब अपे आप रे में थोड़ो बहुत संशोधन कर लो। तो उहे तरीके में वर्तमान के अनुरूप बनाने के लिए नए में संशोधन सात्मीकरण और नए के आधार पर पुराने में संशोधन, इसको कहते हैं समायोजन। ये बहुत अच्छे से आप सवाल कंठस्थ कर लीजिएगा, ध्यान देना, कई बार आया है। एक सवाल और आ रहा हूं विद्यार्थियों, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, कई देखो एप्टीट्यूड बेस भी आएंगे और फैक्चुअल भी आएंगे। किस विद्वान ने कहा कि प्रतिभाशाली बालक, देखो जो टैलेंटेड बच्चा होता है, गॉड गिफ्टेड होता है, वैसे तो प्रतिभाशाली बच्चे का संबंध केवल नंबरों से नहीं होता। स्कूल में निन्यानवे परसेंट अंक लाया इसका मतलब वो प्रतिभाशाली ही है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। नहीं भी है ऐसा भी जरूरी नहीं है, पर ऐसा वो प्रतिभाशाली है ये भी कोई जरूरी नहीं है। और एक बच्चा किसी परिस्थितिवश फेल हो गया इसका मतलब वो मंदबुद्धि है, ऐसा भी जरूरी नहीं है। ये अगर आपने अच्छे कॉन्सेप्ट को पढ़ रखा है तो दिमाग के अंदर आएगा। प्रतिभाशाली, जैसे देखो सचिन तेंदुलकर कक्षा दस के अंदर, सचिन तेंदुलकर कक्षा दस में फेल हो गया, लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि सचिन तेंदुलकर प्रतिभाशाली नहीं है? नहीं। अगर वो प्रतिभाशाली नहीं होते तो क्रिकेट के अंदर पूरी दुनिया को अपना मुरीद कैसे बनाते?
किसी भी फ़ील्ड में, चाहे बिज़नेस में, चाहे क्रिकेट में, चाहे हॉकी में, चाहे फुटबॉल में, चाहे गायन में, चाहे पढ़ाने में, कहीं भी, अगर आप अपनी बेहतर परफॉर्मेंस दे पाते हो और उसको कंटिन्यू रख पाते हो, यानी उस फ़ील्ड में आप टॉप बन जाते हो, इसका मतलब आपके स्कूल में एकेडमिक रिकॉर्ड क्या रहा, उससे क्या मतलब? लेकिन अभी आप टॉप में हो, इसका मतलब आप टैलेंटेड तो पहले भी थे, दिमाग आपके पास पहले भी था, बुद्धि लब्धि आपके पास पहले भी थी, मगर जैसे सचिन तेंदुलकर अच्छे क्रिकेटर है, प्रतिभाशाली तो पहले भी थे, लेकिन 16 साल की उम्र में क्रिकेट खेलना शुरू कर दिया। सीधी सी बात है, पढ़ाई के लिए टाइम नहीं मिला, टाइम नहीं मिलेगा, किताब नहीं पढ़ोला तो मार है पेट में किताबें थोड़ी पढ़े आया हो, फैली वाला, ठीक है नहीं? आज आप भले ही प्रतिभाशाली हो, आप में से किसी का रीट की किताबें पढ़ने में मन नहीं लगे, रीट में असफल हो गया, इसका मतलब ये थोड़ी कि वो प्रतिभाशाली नहीं है। रीट के रण में असफल हो गया, अपना प्राइवेट बिज़नेस खोल दिया, हो सकता है उस बिज़नेस में करोड़ों कमा लोगे। देखो, केवल नौकरी नौकरी लगा तो ही सब कुछ है, ऐसा नहीं है। ज़िंदगी में कोई भी काम करो, टॉप पे करो, वो सबसे बड़ी बात होती है। अभी अगर आप रीट के रण की तैयारी करो तो ये भी टॉप पे करो, बाद में पढ़ाई जो भी पढ़ो वो भी टॉप, पढ़ाओ तब भी टॉप पे। ज़िंदगी में काम करना तो टॉप पे करना, वो क्या नहीं कि काम जो भी करो उसको इतना बढ़िया करो कि आप अपने फ़ील्ड के महारथी बन जाओ। विद्यार्थियों ध्यान दें, ये विद्वान जिन्होंने कहा प्रतिभाशालियों की विशेषताओं के आधार पर कि वो खेल पसंद करते हैं, पचास प्रतिशत मित्र बनाने <coughs> बनाने की इच्छा रखते हैं, अस्सी प्रतिशत में धैर्य होता है, दूसरों का सम्मान करते हैं, छियानवे प्रतिशत अनुशासन प्रिय होते हैं। यानी प्रतिभाशाली कम से कम डिसिप्लिन तो होते ही है। और बिना डिसिप्लिन, इसलिए समझ जाइए, बिना डिसिप्लिन के प्रतिभा भी नहीं होगी। डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है। और यह कथन है महोदय विट्टी का, ध्यान देना, यह कथन किसका है? यह कथन महोदय विट्टी का है। बहुत महत्वपूर्ण कथन विद्यार्थियों, आपको जानकारी हो, बहुत महत्वपूर्ण कथन महोदय विट्टी के अनुसार ये अपने को स्टेटमेंट दिमाग के अंदर बिठाना है। जरा गौर करिएगा, महोदय विट्टी के अनुसार यह कथन है। अगले प्रश्न पे आ रहा हूँ विद्यार्थियों, छठा सवाल है, निम्न में से कौन सा विकल्प गार्डनर के द्वारा प्रतिपादित बहुबुद्धि सिद्धांत में शामिल है? ध्यान से सुन लेना। स्थानिक बुद्धि, सांगीतिक बुद्धि, अस्तित्ववादी बुद्धि। अब इसमें ऑप्शन दे रखा है केवल एक, केवल एक और दो, केवल दो और तीन, एक, दो और तीन। बताइएगा, बताइएगा जरा, बहुत बढ़िया ढंग से बताइएगा। हाँ जरा ध्यान दे, आपको जानकारी हो। देखो, हाँ, सुंदर सारन बिश्नोई कॉमेडी ज्यादा करते हैं, क्या बात है, आप तारीफ कर रहे हैं, व्यंग्य कर रहे हैं। गौर करिए, मेरा एक मानना है जिंदगी में पढ़ाई करो। मैंने खुद ऐसा नहीं है कि मैं आपको हंसा रहा हूं, मैंने खुद भी पढ़ाई की है तो बड़े एंजॉइंगली की है। और मैं तो अपने जब स्कूल में पढ़ाता था तब भी ये कहता था कि दिवाली की छुट्टियां है बच्चों, होमवर्क का क्या करोगे, दिवाली की छुट्टियां एंजॉय करो, और जब पढ़ाई आए तो बिल्कुल मस्ती से पढ़ो, जो काम करो वो पूरा मस्ती के साथ करो, ये ध्यान रखना। अब मैं ओ कह के बाई रोती जाला तो ही हारे जानो, बाई हंसती जाला तो ही हारे जानो, पछे रोते रोते हारे कहना नु जानो, पछे हंसते हंसते हारे जाओ, ठीक है नहीं। अब REET री तैयारी तो ही करनी, घर रो कयो रो चार महीना देना है, पढ़नो तो ही है, तो बच्चा हंसते हंसते पढ़ो, रोते रोते क्या पढ़ा, यही तो बात ध्यान रखनी है। गौर करिए, बिल्कुल चार नंबर कह रहे हैं, चार नंबर, एक दो तीन, गुमनाराम भांबू, भवानी पवार, मोहम्मद रफीक साउंड, ज्योति राठी, खंगार सिंह मीठड़ा, सूरजपाल सिंह चार नंबर, विजय उज्जवल कह रहे हैं दो नंबर, जेठी देवी जेती देवी जांगिड़ कह रही है एक नंबर, गोमाराम चौधरी चार नंबर कह रहे हैं, गुमनाराम भांबू चार नंबर कह रहे हैं, आर जे अठारह अनिल चार नंबर कह रहे हैं, कर्णावट टाक चार नंबर कह रहे हैं, गिरधारी राम चार नंबर कह रहे हैं। बिल्कुल बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब कई स्टूडेंट में कंफ्यूजन होता है कि गार्डनर महोदय ने बुद्धि के कितने प्रकार बताए, सात बताया का आठ बताया का नौ बताया। हमें एक चीज है कमेंट करें ने बताओ कि बुद्धि का कितना प्रकार बताया गार्डनर बहुबुद्धि सिद्धांत में। गार्डनर ने अपने बहुबुद्धि सिद्धांत के अंदर बुद्धि के कितने प्रकार बताए, विद्यार्थियों गौर करिएगा। बहुबुद्धि सिद्धांत के प्रणेता मिस्टर हार्वर्ड गार्डनर। स्टूडेंट्स लिख रहे हैं नौ, नौ, रुक्मणी जी नौ, जगदीश जाखर आठ लिख रहे हैं, पार्वती कुमारी नौ लिख रही है, एम एस खोत चार, अच्छा पहले सवाल का जवाब दे रहे हैं। चलिए, इमरती सियोल नौ, कमला पूनिया नौ, ये इमरती सियोल जी कह रही है नौ सौ निन्यानवे, अरे नौ सौ निन्यानवे प्रकार थोड़ी बताए बुद्धि के, नौ प्रकार, ध्यान दे। मेहरा राम जी कह रहे हैं नौ। विद्यार्थियों गौर करिए, बहुत बढ़िया आंसर, कुछ सात भी दे रहे हैं, कुछ आठ भी दे रहे हैं, कुछ नौ भी दे रहे हैं, गौर करिएगा, आपको जानकारी हो, जरा ध्यान दे। पद्माराम जी नौ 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 आठ है कि नौ नौ करता करता आठ आठ आया, यहीं तो परीक्षा में वह चार चार करता करता तीन दो माथे हमारा पे, जरा ध्यान दे। फिर सात सात पे भी आ रहे हैं, पीछे गोदारा कह रहे हैं सात, ज्योति राठी सात, अब सात कहने की जगह हाथ हजार हाथ सौ इतने तक भूख गया। गौर करिए, हार्वर्ड गार्डनर महोदय ने अपना बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था, और मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं, महोदय गार्डनर ने उन्नीस सौ तिरासी के अंदर एक किताब लिखी थी, और वो किताब विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, उस किताब का नाम था frames of mind the theory of multiple intelligence. ध्यान दीजिएगा, frames of mind theory of multiple intelligence. आपको जानकारी हो, एक किताब लिखी थी frames of mind The theory of multiple intelligence, गौर करिएगा, the theory of multiple intelligence, multiple मतलब बहुबुद्धि, मल्टीपल इंटेलिजेंस। विद्यार्थियों ये किताब लिखी थी हार्वर्ड गार्डनर ने, frames of mind the theory of multiple intelligence, बहुबुद्धि का सिद्धांत इसके अंदर उन्होंने प्रतिपादित किया। और इस सिद्धांत में जब हार्वर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि के सिद्धांत को प्रतिपादित किया तो विद्यार्थियों मैं बताना चाहूंगा बहुबुद्धि के सिद्धांत के अंदर उन्होंने कितने प्रकार बताए थे बुद्धि के। हाँ, हुक्माराम जी लिख रहे हैं, उत्तर लिख रहे हैं, क्या बात है। हाँ, रोहितास मोनू, एग्जाम कब तक संभावित है? मुझे तो लगता है मार्च या अप्रैल, गौर करिएगा। हेमाराम जी बाड़मेर लिख रहे हैं, भाषाएं, गणितीय, स्थानिक, शारीरिक, व्यक्तिगत। विद्यार्थियों गौर करिए। हाँ, कमला पूनिया जी लिख रही है वर्तमान में नौ है। देखिए हार्वर्ड गार्डनर महोदय ने जब ये पुस्तक लिखी थी frames of mind the theory of multiple intelligence, तो इसमें उन्होंने बुद्धि के कितने प्रकार बताए? सात। कितने प्रकार बताए? सात। लेकिन उन्नीस सौ अंठानवे के अंदर उन्होंने आठवीं बुद्धि अपने सिद्धांत में जोड़ी और वो थी प्रकृतिवादी बुद्धि, नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। प्रकृतिवादी कह दीजिए, प्राकृतिक बुद्धि कह दीजिए, जैसे किसान या वनस्पति के जो रक्षक वगैरह में जो बुद्धि होती है, या शिकार करने वाले जो या फिर जो प्रकृति प्रेमियों की बुद्धि है। इसी तरीके से 2000 ईस्वी के अंदर उन्होंने एक और बुद्धि जोड़ी, अस्तित्ववादी बुद्धि, जो अपनी आध्यात्मिक सोच रखते हैं या फिर जो दुनिया के अंदर छिपे हुए रहस्यों की खोज में अपनी रुचि रखते हैं, जो दुनिया के अस्तित्व के ऊपर प्रश्न करते हैं और जिज्ञासाओं से अपना सवाल का उत्तर ढूंढते हैं। विद्यार्थियों, अस्तित्ववादी बुद्धि 2000 ईस्वी के अंदर जोड़ी गई। तो उन्नीस सौ तिरासी के अंदर जब किताब लिखी frames of mind the theory of multiple intelligence, इसमें बुद्धि के कितने प्रकार बताए थे? सात। लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ अंठानवे के अंदर प्रकृतिवादी बुद्धि पर बात आई और उन्नीस सौ अंठानवे के अंदर प्रकृतिवादी पर बात करने के बाद विद्यार्थियों वर्ष 2000 ईस्वी के अंदर उन्होंने बात करी थी अस्तित्ववादी बुद्धि के ऊपर। मैं बताना चाहूंगा वर्तमान के अंदर हार्वर्ड गार्डनर के सिद्धांत में बुद्धि के कितने प्रकार हैं? वर्तमान सिद्धांत में नौ। लेकिन सवाल आ जाए कि हार्वर्ड गार्डनर ने उन्नीस सौ तिरासी के अंदर the frames of mind the theory of multiple intelligence में जब बुद्धि के सिद्धांत को, बहुबुद्धि के सिद्धांत को प्रतिपादित किया तो मूल रूप से कितने प्रकार बताए? सात। उन्नीस सौ अंठानवे में अपने सिद्धांत में उन्होंने कौन सी बुद्धि को जोड़ा? प्रकृतिवादी बुद्धि को, नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस को। और वर्ष 2000 ईस्वी के अंदर उन्होंने बुद्धि का नौवां प्रकार कौन सा जोड़ा? तो आपका उत्तर होना चाहिए अस्तित्ववादी बुद्धि। ध्यान दीजिएगा, दुनिया के छिपे हुए रहस्यों के प्रति अपने समझ को रखने वाले या उस समझ को डेवलप करने की कोशिश करने वालों की बुद्धि, अस्तित्ववादी बुद्धि। विद्यार्थियों, मैं हार्वर्ड गार्डनर के बुद्धि के नौ प्रकारों पर भी आपका ध्यान जो है वो आकर्षित करना चाहूंगा, ध्यान दीजिएगा।
हार्वर्ड गार्डनर महोदय के बहुबुद्धि सिद्धांत के अंदर बुद्धि के नौ प्रकार जो है उसके अंदर तार्किक या गणितीय बुद्धि है, जिसको हम लॉजिकल इंटेलिजेंस कहते हैं। आपको ध्यान हो, भाषागत या शाब्दिक बुद्धि, ये सेकंड नंबर। वैसे नंबर कोई जरूरी नहीं है कि आप सीक्वेंस वाइज रखें। तीसरा सांगीतिक बुद्धि, जो संगीत या गायन के क्षेत्र में जो अपनी दिलचस्पी रखते हैं। चौथा स्थानिक या देसिक, जिनको स्पेशल, जिसको स्पेशल इंटेलिजेंस कहते हैं, स्पेशल नहीं स्पेशल इंटेलिजेंस। विद्यार्थियों वो बुद्धि है आमतौर पे जिनको दिशा वगैरह के ज्ञान से संबंधित नॉलेज की जरूरत होती है। शारीरिक गति संवेदी या शारीरिक गतिक बुद्धि कह सकते हैं। अंतःवैयक्तिक, अंतःवैयक्तिक का मतलब जैसे आपको जानकारी हो, इसको कहते हैं इंट्रापर्सनल। एक होता है इंट्रापर्सनल और एक होता है इंटरपर्सनल, ये दोनों अलग है। इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल ये अक्सर परीक्षा के अंदर कंफ्यूज करेगा आपको, ध्यान देना अगर इन पे अलग से सवाल पूछ लिया तो। आपको जानकारी हो अंतःवैयक्तिक बुद्धि, अंतःवैयक्तिक मतलब जो व्यक्ति खुद के बारे में सोचते हैं, आत्मज्ञान रखते हैं, खुद के संवेग, खुद की भावनाओं के बारे में समझ रखते हैं, उसके हिसाब से कैसे बिहेव करना है, ये बुद्धि जिनके अंदर होती है अंतःव्यक्तिगत। और अंतर्व्यक्तिक मतलब दूसरे के भावों को समझने की बुद्धि। और प्राकृतिक, आपको ध्यान हो ये सात प्रकार जो मैंने यहां पर लिखे हैं, ये सात प्रकार मूल रूप से, हाँ जरा ध्यान दे, ये सात प्रकार हार्वर्ड गार्डनर ने मूल रूप से दिए थे, गौर करिएगा। लेकिन उन्नीस के अंदर उन्होंने आठवीं बुद्धि जो जोड़ी प्राकृतिक बुद्धि, और वर्ष 2000 ईस्वी के अंदर उन्होंने नवी बुद्धि जोड़ी अस्तित्ववादी बुद्धि। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात अपने को दिमाग के अंदर रखना है, ध्यान दीजिएगा। देव गोदारा सांचोर पूछ रहे सर BICE का अपना ऐप है क्या? ऐप है लेकिन अभी ऐप जो है वो पब्लिक नहीं है, आप थोड़ा सा इंतजार करें, गौर करिएगा, आपको जानकारी हो, जरा ध्यान दें, आपको जानकारी हो, बहुत महत्वपूर्ण बात। पवन कुमार जी ठाकुर गुड इवनिंग, अच्छा लेट जुड़े हैं। मेहरा भाई, आ, देव गोदारा सांचोर, पवन कुमार ठाकुर, रजत शर्मा, देव गोदारा, अच्छा लगातार पूछ रहे, मैंने बता दिया। जरा ध्यान दीजिएगा, अभी आपके लिए जो नॉलेज अवेलेबल है यूट्यूब के ऊपर, आराम से उसका लुत्फ उठाइएगा। और परीक्षा में भी काफ़ी टाइम है, चार महीने आराम से मिलेंगे आपको। तो सप्ताह के अंदर एक दो दिन भी अगर हमारी साइकोलॉजी की लगातार कंटिन्यू करेंगे इसको, और कंटिन्यू अगर आप लाभ उठा पाते हो, मुझे लगता है बहुत सारा फायदा आपको क्विज सेशन से भी होने वाला है। जरा ध्यान दीजिएगा। तो ये गार्डनर का, हार्वर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत है। विद्यार्थियों, तार्किक या गणितीय बुद्धि है, भाषागत या शाब्दिक बुद्धि है, सांगीतिक बुद्धि है। कभी मौका मिलेगा तो इस एक एक बुद्धि पर भी चर्चा करूंगा, एक एक बुद्धि पर स्पेशली ध्यान दीजिएगा। हार्वर्ड गार्डनर, गौर करिए, आपको जानकारी हो, बहुत अच्छे से उम्दा ढंग से अपने कंटेंट को आप लोग क्लियर करिएगा, जरा ध्यान दें। हाँ, सूरजपाल सिंह जी बिल्कुल, पवन कुमार ठाकुर, पीडीएफ मिलेगा, पीडीएफ बिल्कुल आपको प्रोवाइड करा देंगे, चिंता ना करें। ये जो टेस्ट का पीडीएफ है, गौर करिएगा। आजकल मैं एक टेलीग्राम लिंक मैं आपको दे दूंगा, इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में जो क्विज का पीडीएफ होगा वो आप ज्ञान कर सकते हैं। चलिए अगली कड़ी में बात करें, सातवां सवाल है, मनुष्य जो कुछ भी बनना होता है वह प्रारंभ के चार पांच सालों में बन जाता है, यह कथन किसका है? विद्यार्थियों, मनुष्य को जो कुछ बनना है, एक मनुष्य को जो कुछ बनना है वो शुरू के चार पांच साल में बन जाता है। बताइए, शुरू के चार पांच साल में बन जाता है। विद्यार्थियों गौर करिए, शुरू के चार पांच साल के अंदर एक मनुष्य शुरू के चार पांच साल के अंदर बन जाता है। विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, शुरू के चार पांच साल के अंदर, गौर करिएगा, शुरू के चार पांच साल के अंदर मनुष्य को जो कुछ भी बनना होता है वो बन जाता है। ये बोरिंग ने कहा, ये गेसल ने कहा, ये गेट्स ने कहा, ये फ्रायड ने कहा। विद्यार्थियों मनुष्य को वो कहने पूतरा पग पालने में दिखे, शुरू रे चार पांच सालों रे मई अगर बच्चे ना ढंगरो माहौल दियो, ढंगरो डेवलपमेंट कियो तो बच्चे रो डेवलपमेंट बढ़िया होवेला रो। न अगर शुरू रे मई बच्चों बच्चे रे माथे अगर केयर नहीं करें, देखो एक बात क्या, बच्चा भले ही विचार, तर्क, चिंतन इसका उच्च स्तर भले ही बाद में प्राप्त करे, लेकिन बच्चे की परवरिश शुरू से कैसी है। आप जब एरिक्सन का मनोसामाजिक विकास सिद्धांत पढ़ोगे तो उसमें शुरुआत में ही अवस्था आ जाती है कि बच्चे के अंदर जिन चीजों का हमें पता नहीं चलता लेकिन वो उसके सोशल डेवलपमेंट पर भी इफेक्ट डालती है। और मनुष्य को जो कुछ बनना होता है वो प्रारंभ के चार पांच सालों में बन जाता है। हाचीलो तो को नहीं बने, लेकिन वो वे में गुण आवेरा, वो डेवलपमेंट रे चीजों आवेरा कि वे नो पे के हवो के हमें ये चार पांच सालों में ये परवरिश अगर ढंगरी है वे में वो चीजों आए तो तो आगे जाए वो चीज ना वो कैप्चर करे लारो। और शुरू रे मई देखो बच्चे रो विकास ढंग वो को नहीं, बच्चे ना शुरू रे मई जैसे माँ का दूध और बाद में भोजन सही ढंग से मिला नहीं, बच्चे को घर वालों का प्यार मिला नहीं, बच्चा आवे जावे यूं ही है जो पड़ो है तो पछे होचो के उहे रो संवेगात्मक विकास ही जदे ढुलमुल होए लारो तो पछे बच्चो मोटो होइन करेला की, ठीक है नहीं। तो बच्चे को जो कुछ बनना होता है वो शुरू के चार पांच साल में बन जाता है। ये बात कही थी फ्रायड महोदय ने। किसने कही थी? फ्रायड महोदय ने। फ्रायड फ्रायड महोदय ने यह बात कही थी। और मैं आपकी जानकारी में लाना चाहूंगा, हमारे एक बहुत मशहूर विद्वान गैसल भी हुए, जिनका ऑप्शन नंबर दो दे रखा है। आपको जानकारी हो, हमारे विद्वान गैसल महोदय ने कहा था कि बच्चा शुरू के छह साल के अंदर आने वाले बारह साल की तुलना में डबल सीख जाता है। क्योंकि गैसल तो गैस लगायो, गैसल तो गैस लगायो कि शुरू रे छह महीना में छह सालों में जितरो ही क्यों आने रे बारह साल में वो भी डबल है वो छह साल रा। ए हमजोरा कि शुरू रे छह साल में जितरो ही क्यों नहीं। आज एक टाबर हंसनो, रोनो, खानो, पीनो, बैठनो, ए हैंग ये उम्र में तो ही क्यों है शुरू रे छह सालों में, तो छह साल में जीतरो ही क्यों हमें आना रे बारह साल में पोथे भले ही पड़े, किताबों कोपे भले ही पड़े, रटे रटे रट्टू तो तो भले ही वो है, जो मेन मैं और आप हो गए हैं। मारवाड़ी समझ में तो आवे नहीं, मारवाड़ रहो ज्यादातर लोग, ध्यान दे यार, अपे पड्डे पड्डे रट्टू तोता पछे भले ही होता रहो, लेकिन जिंदगी में जो अपनी पर्सनैलिटी रे डेवलपमेंट रे चीजों है, जितने अपोरे में आने हैं वो अपने शुरू री परवरिश रे माथे आया करे, और शुरू में जितरो बच्चे ने बननो हुए वो शुरू रे चार पांच साल रे मई बन जावे। एक एक कयो, ए फ्रायड कयो, फ्रायड फ्रायड ए फ्रायड कयो कि बच देखो तेल रे मई पकोड़ो ने फ्राई अगर शुरू में ढंगू करो तो पकोड़ा बढ़िया तले बाहर आला। तो फ्रायड कयो कि बच्चे ने शुरू रे तीन चार साल में बढ़िया फ्राई करो रो, फ्राई करो रो तो बजाओ फ्राई रो मसालो वो चीज वो रो उत्पाद वो बढ़िया वेला। तो ध्यान दिया, फ्रायड मनुष्य जो कुछ भी बनना होता है वो शुरू के चार पांच साल में बन जाता है, ये फ्रायड ने कहा। और गैसल तो गैस लगायो, की गैस लगायो कि शुरू रे छह साल में जितरो सीखेला वो बारह साल में, आगले बारह साल में ही खेला उवेरो डबल है, उवेरो डबल शुरू रे छह साल में ही खेला। ये तो अंदाजो ही है, अंदाजो है शुरू रे छह साल में कितरो ही क्यों आना रे बारह में कितरो ही के, ये अंदाजा लगाए, अंदाजे नो के गैस यानु गैसल, और गैस रे माथे फ्राई करनो पड़े, फ्राई शुरू रे चार पांच सालों में फ्राई के की फ्राइड, तो याद वाला ना ये चीजों थोड़ा बहुत तुक्का तिकड़म भी भिड़ाने पड़े याद करने वास्ते, उवेरी टेंशन करया मते। गौर करिए, मेन चीज है कि याद होना चाहिए। गौर करिए, आपको बहुत बढ़िया ढंग से याद होगा, अच्छे ढंग से अपने दिमाग में बिठाइएगा। अगला सवाल विद्यार्थियों गौर करिए, अगला सवाल है, जरा ध्यान दें, निम्न कथनों में प्रत्येक अभिवृद्धि दर्शाने वाले कथन के सम्मुख जी और अभिवृद्धि रहित विकास। मेरी बात को ध्यान देना, कई स्टूडेंट क्या करते हैं, जैसे अभिवृद्धि और विकास दो कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हो, अधिकतर विद्यार्थियों को अगर पूछा जाए कि अभिवृद्धि और विकास में क्या अंतर है तो क्या कहेंगे, अभिवृद्धि परिमाणात्मक है, विकास गुणात्मक है। अरे भाइयों, विकास गुणात्मक है तो कि विकास में परिमाणात्मक परिवर्तन को वेला, क्योंकि अपे की पढ़ियो, अपे पढ़ियो कि ए मान लो अभिवृद्धि है, सपोज करो ए अभिवृद्धि है, अभिवृद्धि वेन आरेख में छोटो गोलो है तो विकास ये वेन आरेख में मोटो गोलो है। ये रो मतलब अभिवृद्धि पूरी री पूरी विकास में की ये निहित है। और ये हारू ये सवाल में लिखोड़ो है अभिवृद्धि रहित विकास, मतलब जिदे डी शब्द लिखोला तो ये अभिवृद्धि आ रहे अलग रखनो, खाली ये बीच आ रहे घेरे आ रही चीज नहीं लेनो है। अभिवृद्धि रहित विकास, आपको ध्यान हो अभिवृद्धि और विकास। अभिवृद्धि का मतलब जैसे मेरा भार है, मेरा भार 70 किलो है, इसका मतलब मैं भार को माप सकता हूं, यह अभिवृद्धि है। भार माप सकता हूं, अभिवृद्धि है। मेरी लंबाई इसको मैं माप सकता हूं, यह अभिवृद्धि है। लंबाई में ज्यादा कम ये माप सकता हूं, ये अभिवृद्धि है। लेकिन विकास, विकास में ये सारी चीजें तो आएगी। स्टूडेंट क्या करते हैं, विकास को अलग, अभिवृद्धि को एकदम अलग कर देते हैं। अभिवृद्धि विकास में इंक्लूड है। अभिवृद्धि अगर परिमाणात्मक है तो विकास परिमाणात्मक गुणात्मक दोनों है। अभिवृद्धि में केवल शारीरिक और बाहरी परिवर्तन है तो विकास में बाहरी, शारीरिक, आंतरिक सभी प्रकार के परिवर्तन है। अभिवृद्धि केवल फिजिकल चेंजेस की बात करता है तो विकास फिजिकल सहित सारे चेंजेस की बात करता है। आपको ध्यान हो, आमतौर पर अभिवृद्धि और विकास की बात करते हैं। अभिवृद्धि एक स्थूल अवधारणा है, मतलब उसमें मोटे तौर पर परिवर्तनों की बात होती है, शारीरिक परिवर्तनों की स्थूल अवधारणा है। लेकिन विकास में एक एक चीज की बारीकी से बात होती है, इसका मतलब विकास सूक्ष्म अवधारणा है। अभिवृद्धि एक संकुचित अवधारणा है, लेकिन विकास एक व्यापक अवधारणा है। विद्यार्थियों, आपको जानकारी हो, मैं बताना यह चाह रहा हूं, अभिवृद्धि और विकास के बारे में चार चीजें दे रखी है। एक, छह महीने के बच्चे के अंदर दांत निकलना, तीन महीने के बच्चे का उल्टा पलटकर पेट के बल लेटना, एक शिशु द्वारा उसके आगे लुढ़कती हुई वस्तु पर एकदम आंख केंद्रित करना, एक तेरह साल के बच्चे के चेहरे पर बालों का उगना, एक तेरह साल का बच्चा उसके चेहरे पर बालों का उगना। विद्यार्थियों ध्यान दें, ये क्वेश्चन सीटेट में आ रखा है पहले, आपको जानकारी हो। अभिवृद्धि वाला जो कथन है उसमें लिखना है जी, और अभिवृद्धि रहित विकास जो है यानी कि बीच वाले घेरे में जो चीजें आ रही है जो अभिवृद्धि की नहीं है उसके लिए आपको लिखना है डी। अब आप इन चार चीजों के आगे जब इंडिकेट करोगे तो एक छह साल के बच्चे में दांतों का निकलना, तीन माह के बच्चे का उल्टा पलटकर पेट के बल लेटना, एक शिशु द्वारा छह उसके आगे लुढ़कती वस्तु पर आंखें केंद्रित करना, एक तेरह साल के बच्चे के चेहरों पर बालों का उगना। विद्यार्थियों बताइए, एक छह महीने के बालक में दांत निकलते हैं, क्या दांतों को गिन सकते हैं? नहीं गिन सकते हैं। दांतों को गिन सकते हैं? एक छह महीने का बच्चा, उसमें मान लो अगर दांत निकल रहा है, एक दांत निकल गया, गिन सकते हैं, काउंटेबल है। नहीं निकला तो भी पता है कि नहीं गिना, जीरो है, और निकला तो भी काउंटेबल है। इसका मतलब ये क्या आएगा, जी। देखिए अगर यहां पर अभिवृद्धि रहित विकास नहीं लिखा होता ना तो ये चारों ही डेवलपमेंट में, पर अभिवृद्धि रहित विकास लिखा है, ये ध्यान रखना आप। तीन महीने के बच्चे का उल्टा पलटकर पेट के बल लेटना, क्या इसको माप सकते हो, इसका परिमाण नहीं? देखो अगर अभिवृद्धि नहीं, रहित नहीं लिखा होता तब तो बाकायदा ये चारों ही डी में आते, लेकिन यहां जी को निकालकर फिर डी को लिखना है तो तीन महीने के बच्चे का उल्टा पेट के बल लेटना, ये केवल गुणात्मक परिवर्तन है, ये परिमाणात्मक नहीं है, इसलिए डी।
एक शिशु द्वारा उसके आगे लुढ़कती हुई वस्तु पर आंखें केंद्रित करना, ही घोर, क्या इसको नाप सकते हैं कितनी आंखें केंद्रित की? नहीं, नाप नहीं सकते, महसूस कर सकते हैं। तो जो आपको ध्यान हो अभिवृद्धि में बाकायदा प्रेक्षण है, पर अनु उसमें विकास में प्रेक्षण वाली चीजें तो है ही, पर साथ में बिना प्रेक्षण वाली भी है। मगर यहां अभिवृद्धि रहित विकास लिख दिया तो प्रेक्षण वाली तो लेनी नहीं है। तो ऐसी स्थिति में शिशु आगे आंख केंद्रित करता है, इसको लेंगे डी के अंदर, डी डेवलपमेंट, जी रहित डेवलपमेंट। और एक तेरह साल के बच्चे के चेहरे, अब बाल देखो, तेरह साल लड़के रे चेहरे बाते बाल गिणिया, अब गिणी जे का नहीं गिणी जे, पर गिनने वाली वस्तु तो है, बालों ने गिने तो है, ठीक है। तो इसलिए यहां पर क्या आएगा, जी। अब आप देख लीजिए इसके अंदर आएगा जी, डी, डी और जी, यानी कि चौथा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा, समझ में आ रहा होगा, ध्यान देना, समझ में आ रहा होगा, गौर करिए, बहुत महत्वपूर्ण। चलिए एक बात बताइए, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक कमेंट कर दीजिए सभी विद्यार्थी, एक बार बता दीजिए समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? हाँ ना, यस नो। हाँ, आपके कमेंट, आपकी प्रतिक्रियाएं मुझे मोटिवेट करेगी, गौर करिएगा। बिल्कुल गोमाराम जी कह रहे यस, मायावती गोस्वामी यस, सूरजपाल सिंह, दिनेश डाबी, देव गोदारा सांचोर, गोगाराम बेनीवाल, कस्तूरी सेन, कुशल नामा अलची सुतार, जैनायुष बिजावर, केसर गोविंद देवासी, भोमाराम, पार्वती बिश्नोई। बिल्कुल बहुत बहुत साधुवाद है सभी को, बहुत बढ़िया, अच्छा पढ़ रहे हैं। और ध्यान रखें, रीट के रण तक एक ऐसा माहौल बनाए कि निश्चित रूप से रीट के रण को हासिल करके रहे। हमारे तर्कस में वो हर तीर होना चाहिए जो रीट के रण को भेद सके। ध्यान दीजिए विद्यार्थियों, अगले क्वेश्चन पर आ रहा हूं, ध्यान दे, समय लगे उसकी चिंता ना करें, लेकिन समय लगेगा तो क्लास के सेशन बढ़ा लेंगे, लेकिन समझ में आना चाहिए जो समझाऊं। विकास का कौन सा सिद्धांत या तथ्य सही है? विकास लंबवत होता है, वर्तुलाकार नहीं। विकास लंबवत और वर्तुलाकार दोनों होता है। विकास यादृच्छिक यानी कि रैंडम होता है। विकास वर्तुलाकार होता है, लंबवत नहीं। ध्यान दीजिएगा, विकास का कौन सा सिद्धांत, कौन सा तथ्य जो है वो सही है, बताइए। खेमराज बेनीवाल कह रहे चार नंबर, मानक सोनी, हाँ खेमराज बेनीवाल, सुरेश कुमार, राधा बिश्नोई, कुंभाराम जी, मेहराराम चौधरी, भजनलाल बिश्नोई, बहुत बढ़िया।
विद्यार्थियों, विकास का कौन सा सिद्धांत, कौन सा तथ्य सही है? मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, आपने पढ़ा तो खूब होगा। आमतौर पे विकास होता है ना, वो सीधी गति के अंदर नहीं होता, सीधी रेखा के अंदर नहीं होता। लंबवत की जगह मैं यहां पर रेखीय भी लिख सकता हूं। विकास रेखीय नहीं होता। विकास क्या होता है आपको जानकारी हो, विकास के अंदर जैसे डेवलपमेंट होता है इस तरीके से, गौर करिए, इस तरीके से डेवलपमेंट होता है, यानी कि विकास आगे बढ़ेगा, आगे बढ़ के फिर वापस पीछे की तरफ, फिर वापस आगे की तरफ, क्योंकि विकास एक ही गति, वो अपने मारवाड़ी में कहने उड़ी उड़ी को काटे विकास। आपने देखा होगा डेवलपमेंट हो रहा है, फिर डेवलपमेंट में विश्राम आ जाएगा। विकास कभी गति तेज है, फिर एकदम धीमी हो गई, फिर विश्राम की अवस्था आ गई, फिर विकास वापस तेज हो गया। तो ये जो अवस्था है, ये अवस्था क्या है? ये वर्तुलाकार है। ये कैसी अवस्था है? वर्तुलाकार। विकास कदे उड़ी को काटे सीधी रेखा में, जन्म लियो हुए पछे एक स्पीड विकास को बढ़े। और वैसे विकास पे चर्चा तो पूरे भारत में खूब हुई कि विकास पैदा हुआ कि नहीं हुआ, गौर करिए। और चुनावी मौसम में तो विकास पे चर्चा बहुत ज्यादा होती है, और उसी विकास की बात हम कर रहे हैं। और विकास, विकास आपको जानकारी हो, जैसा कि मैंने बताया, विकास बिल्कुल जैसे धीरे धीरे हो रहा है, एकदम तेज गति से हो गया, तेज गति से होता होता आप देखिए ये वापस पीछे आ गया, पीछे आके फिर वापस विश्राम की अवस्था और फिर वापस आगे बढ़ गया। यानी कि विकास का जो सिद्धांत है वो कैसा है? वो एकदम वर्तुलाकार सिद्धांत है। विकास लंबवत नहीं होता, विकास सीधी रेखा में नहीं होता, विकास सीधी गति में एकदम उड़ी को काटे विकास। आपको जानकारी हो, अपे चुनाव आवे सरकारों ने पूछना शुरू करो विकास हुआ ही अरे विकास उड़ी थोड़ी गाड़े, विकास तो वर्तुलाकार वाला, तो आगे विकास ये थी वर्तुलाकार है, नो थी वर्तुलाकार ही है। ध्यान दे, विकास यहां भी वर्तुलाकार है। और रीट का विकास देखो, रीट कदे तो है लागे कि आज री आज वैकेंसी आई, पछे लागे कि रुकी भी, पछे लागे बड़े उड़ी गाड़ी, पछे लागे बड़े रुकी भी। ए रीट रो विकास ये वर्तुलाकार ही है, सीधी रेखा भाई को सीधी रेखा में आती तो कदई बे अगस्त में एग्जाम होतो रहो। जिके टोने घोषणा हुई थी नवंबर में, उहे टोने लागतो तो रीट सीधी रेखा में जावे पड़ी, पछे इयो घूमे पड़ी है। गौर करिए, ये वर्तुलाकार, तो कहने का मतलब विकास वर्तुलाकार होता है, लंबवत नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर चार। बाकी आपको पता है विकास यादृच्छिक भी नहीं होता, विकास का एक निश्चित क्रम होता है। दो सिद्धांत आप पढ़ेंगे, सेफेलोकोडल सिर से पैर की ओर, प्रोक्सीमोडिस्टल निकट से दूर यानी केंद्र से सिरों की ओर। तो विकास कभी भी रैंडम नहीं होगा। कभी ऐसा भी नहीं होगा कि रात रे आज हरदी रे मई रजाई ओडे हुता सुबह उठ्या जदे अपने हाइट जो एकदम बड़ी भी डबल हुई रही हो कदे वे। विकास को यादृच्छिक थोड़ी वे, विकास आपरे सिस्टम हूं एक निश्चित तरीके हूं वेला, ठीक है नी, डेवलपमेंट होतो होतो वेला। और भारत में इतना साल हुआ रहा, विकास आपरी गति में चले पड़ो है, कदे पैदा वेला हो तो ठाकुन। चलिए गौर करिए, एक अगला सवाल है T E A C C H, ये कार्यक्रम विद्यार्थियों, ये कार्यक्रम अधिकांशतः किस प्रकार के बच्चों के शिक्षण के लिए प्रयोग में लिया जाता है? ध्यान दें, किस प्रकार के बच्चों के लिए ये शिक्षण जो है वो प्रयोग में लिया जाता है? T E A C C H, T E A C C H. गौर करिए, आपको जानकारी हो, जब मैं इस प्रकार की बात करता हूं, ये जो कार्यक्रम मैंने दिया है T E A C C H, मैं बताना चाहूंगा यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना ने 1971 के अंदर इसको फाउंड किया। 1971 के अंदर ये स्टार्ट हुआ यूनिवर्सिटी ऑफ कैरोलिना अमेरिका के अंदर, और अमेरिका के अंदर यूनिवर्सिटी ऑफ कैरोलिना की ओर से इसको फाउंड किया गया। विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, बहुत महत्वपूर्ण बात मैं यहां पर बता रहा हूं। University of Carolina, university of Carolina विद्यार्थियों, यूनिवर्सिटी ऑफ कैरोलिना उसने 1971 के अंदर यह कार्यक्रम जो है वो फाउंड किया था। 1971 के अंदर इस कार्यक्रम को फाउंड किया गया। और यह कार्यक्रम क्या है? यह कार्यक्रम T for treatment, T for treatment, ध्यान से सुन लेना, आप में से बहुत सारे विद्यार्थी बहुत बढ़िया जवाब दे रहे हैं। T for treatment, treatment and education, treatment and education. तो वास्तव में ये केवल एजुकेशन नहीं है, ये ट्रीटमेंट भी है और ये एजुकेशन भी है। देखो मेरा उद्देश्य केवल रटाना नहीं है, याद कराना, दिमाग के अंदर बिठाने की कोशिश भी करूंगा, क्योंकि मैं साइकोलॉजी पढ़ता भी हूं, पढ़ाता भी हूं और समझता भी हूं। और मुझे पिछले 12-13 साल हो गए साइकोलॉजी पढ़ी नहीं है, साइकोलॉजी में प्रयोग किया, अनुसंधान किया है, अपने रिसर्च के बेस पे बताऊंगा। विद्यार्थियों, treatment and education of autistic, अब ऑटिस्टिक आ गया, इसका मतलब ऑटिज्म आ गया। Treatment and education, treatment and education of autistic and related communication of handicapped children, related communication of, related communication of handicapped children. विद्यार्थियों आपको जानकारी हो, मैं इसका फुल फॉर्म भी लिख देता हूं। ट्रीटमेंट, जरा ध्यान दें, treatment and education of autistic, treatment and education of autistic autistic and, uh, कह सकते हैं related communication, related communication for handicapped children, handicapped children या चिल्ड्रन हैंडीकैप्ड। देखिए इसी को शॉर्ट टर्म में कहते हैं T E A C C H। आपको जानकारी हो, treatment and education of autistic and related communication for handicapped children. विद्यार्थियों ये ऑटिज्म होता क्या है? ये विशिष्ट बालक का एक प्रकार है ऑटिज्म, और इस ऑटिज्म के अंदर एक छोटा बच्चा, उसका फिजिकल डेवलपमेंट भी अवरुद्ध होता है, उसका मेंटल डेवलपमेंट भी अवरुद्ध होता है, वो बच्चा किसी के साथ घुल मिल नहीं पाता, वो ठीक ढंग से उसका भाषा का विकास भी नहीं हो पाता। एक बच्चा जो कभी-कभी आक्रामक भी हो जाता है, यानी छोटे बच्चों में कई बार ऐसी परिस्थिति आती है कि उनका नॉर्मल डेवलपमेंट नहीं होता और वो दूसरे बच्चों की तरह घुल मिल नहीं पाता, दूसरे बच्चों की तरह उसका शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास नहीं हो पाता। ऐसे बच्चे कहलाते ऑटिज्म वाले। ऑटिज्म को Hindi में कहते हैं स्वालीनता, ऑटिज्म को Hindi में कहते हैं स्वालीनता, ध्यान दीजिएगा। तो ये स्वालीन बच्चों के लिए है। ये जो ट्रीटमेंट और एजुकेशन है विद्यार्थियों, आपको जानकारी हो, ये ट्रीटमेंट एंड एजुकेशन किसके लिए है? ये ट्रीटमेंट एंड एजुकेशन विद्यार्थियों मैं बताना चाहूंगा, ये ट्रीटमेंट एंड एजुकेशन ये स्वालीन बच्चों के लिए बहुत महत्वपूर्ण बात विद्यार्थियों गौर करिए, बहुत महत्वपूर्ण बात, ट्रीटमेंट एंड एजुकेशन और autistic and, uh, communication, related communication, related communication for handicapped children. बहुत महत्वपूर्ण बात विद्यार्थियों गौर करिएगा, आपको जानकारी हो। नैना बिश्नोई जी कह रही है बिल्कुल वर्ल्ड ऑटिज्म डे दो अप्रैल, वर्ल्ड ऑटिज्म डे बिल्कुल सही है, world autism day. Naina Bishnoi ji बहुत बढ़िया बता रहे हैं, गौर करिएगा। आपको जानकारी हो तो बहुत महत्वपूर्ण बात जो मैंने कही, ये ऑटिज्म के प्रभावित बच्चों के लिए कार्यक्रम चलाया जा रहा है। उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर ये कार्यक्रम शुरू हुआ और विद्यार्थियों ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैरोलिना के द्वारा प्रारंभ हुआ। ये इंपॉर्टेंट बात अपने को ध्यान रखनी है, क्योंकि हमारे सिलेबस में एक टॉपिक है विशिष्ट बालक, और विशिष्ट बालक में ये ऑटिज्म प्रकार के बालकों के बारे में भी हमको पता होना चाहिए, निश्चित रूप से पता होना चाहिए। विद्यार्थियों अगला सवाल है, एक शादीशुदा युवक अपनी मां के आंचल में सिर छुपाकर फूट फूट कर रोता है, निम्न वाक्य में समायोजन की युक्ति है। देखो शादीशुदा औरत है और मां रे आंचल रे माई, जैसे एक शादीशुदा आदमी है उहे आप रे लुगाई झगड़ो हुओ रो, हमें लुगाई झगड़ो हुओ, लुगाई झगड़ो हुओ, लुगाई तो पूरे पड़ी जो नहीं, जिदे मां रे आंचल में जाए फूटे फूटे रोए, मां हूं बिया हूं पेल ठीक हतो ते मारो बिया करायो जबरदस्ती ने हमें देख हूं भुगतू पड़ो, ए केड़ी लुगाई आई है।
दो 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 दो, बिल्कुल गौर करिए, बहुत बढ़िया बता रहे हैं, बहुत शानदार ढंग से बता रहे विद्यार्थी, बहुत शानदार ढंग से बता रहे। ध्यान देना, पाबूराम चौधरी, दिनेश डाबी प्रतिगमन, कर्णावट टाक, प्रेम चौधरी, दिनेश पिसाला, केसर गोविंद देवासी, आशा लखारा, गुलाब सिंह, रामेश्वरी बिश्नोई, सभी दो नंबर कह रहे हैं प्रतिगमन। एक बात ध्यान देना, शादीशुदा युवक है, औरत से झगड़ा हो गया, मां की गोदी में सिर रख के रोता है, इसका मतलब शादीशुदा युवक, इसका मतलब बीस पच्चीस साल मोटो है, ती पैंतीस भी होएगा, चालीस पैंतालीस पचास भी होएगा, और माँ बूढ़ी हारी माँ रे आंचल रे मई सिर राखे रोए के मारी लुगाई केड़ी ते मार बिया करे ना, मैं वो फूटे फूटे रोए। बताओ क्या शादीशुदा युवक माँ के आंचल में फूट फूट कर रोएगा? नहीं, लेकिन समायोजन करने के लिए आपरी भड़ास काढण आनु रोए, ये रो मतलब वो आपरी उम्र लारे जाइन रो रह्यो है, वो आपरी उम्र लारे। अगर 50 साल रो आदमी है, 25 साल रे जो व्यवहार करें, 25 साल रो 10 साल जो करें, 10 साल लारो, जैसे 10 साल का बालक है खेल के मैदान में हार कर आता और बिस्तर पर पेशाब करता है। अब खेल के मैदान में हार कर आया, बिस्तर पर पेशाब किया, बिस्तर पर पेशाब 10 साल का बच्चा तो नहीं करता, तो उम्र से पीछे जब व्यवहार करता है तो विद्यार्थियों इस युक्ति को क्या कहते हैं? प्रतिगमन कहते हैं। जैसे पति और पत्नी, पत्नी ने पति को कहा मारे तो नींबोली दे रहा और पति दे रहा ही को नहीं, पत्नी पति हूं जिद करे करे काई भी हमें आप ही मानो मोबाइल रे माथे रोए, ए माँ ते एड़े आदमी हूं करायो कमावे कहीं है। अब ज्यादा मैं नहीं बताऊंगा, ध्यान दें। तो ये उम्र से पीछे जाकर व्यवहार करना, ये क्या कहलाता है? प्रतिगमन। शमन क्या होता है? शमन मतलब बुझाना, अग्नि शमन, आग बुझाना। जैसे सुबह दूध वाले से, अखबार वाले से झड़प हुई तो है थोड़ी कि अखबार आ रहे हूं सुबह 15 मिनट कोई झड़प हुई, लेट आयो घंटों भर अपे हुए ना, अ, बे चार शब्द अपे कहन, बे चार हुए कहन, पछे हुए ना ले 4 दिन परेशान ना। पति पत्नी ने झगड़े में तो 4 दिन परेशान होएगो, पर सुबह अखबार आ रहा हूं झगड़ो हुआ आधे घंटे घंटे में तो पाछा नॉर्मल बोला रहा, दूध आरो लेट आयो आधे घंटे वो है जेड़ा, तो अपने जो गुस्सो है बुझो रो बुझो मतलब ये युक्ति कही है समन। पलायन, पति पत्नी में झगड़ो है, पति पत्नी के मैं आज अपने न्यारा, मतलब अपन ने उस परिस्थिति से ही अलगाव कर दिया, ये क्या, ये पलायन। और दमन, दमन, मेरी इच्छा है कि मेरे पास मुकेश अंबानी जैसा एंटोलिया, एंटोनिया एंटोलिया का वो बंगला वैसा मेरे भी होना चाहिए, लेकिन मना ठाए हूं मास्टर हूं, इतना पैया के तू लाई कि मुकेश अंबानी जेड़ो बंगलो पड़े, तो आप इच्छा ना दबाईला तो समायोजन वेला, नी दबाईला तो मई मई घुटे घुटे मरीला। ये रो मतलब युक्ति रोकी करो दमन। जैसे एक बच्चा अपने फ-, एक गरीब बच्चा अपने फटे पुराने बैग से संतोष करता है, क्योंकि इच्छाओं का क्या करता है? दमन। एक अमीर घर की बेटी जब गरीब घर में शादी करके जाती है, अगर इच्छा का दमन करेगी तब तो होरी रहेला, दमन नहीं करेला। मारे पियर है मैं एसी हती, हमें एसी लगाओ, हम उरे धणी री इतनी तनख्वाह महीने री 10,000 थर्ड ग्रेड रो मास्टर हो के एसी लगाई, उरे खर्चो की कन पूरो वेला। तो पछे घर में महाभारत ही जोड़ी है। ये रो मतलब इच्छा और दमन करनो भी कई बार समायोजन वैरो। और उम्र लारे जाइन व्यवहार करोला तो अपनी युक्ति कही है प्रतिगमन। ध्यान देना, ये उत्तर अपना सही है, प्रतिगमन। देखो केवल एक सवाल का उत्तर नहीं, चार सवाल यहां पर मैंने बताए। गौर करिए, टाइम भी ज्यादा हो रहा है क्योंकि देखो ऑफलाइन में तो दो दो घंटे पढ़ ले, पर ऑनलाइन के अंदर एक डेढ़ घंटे से ज्यादा वीडियो, फिर वो डाटा भी बच्चों का खत्म हो जाता है और बाद में देखते हैं तो भी बच्चों को डाटा नहीं मिल पाता। तो अपन ऑनलाइन में आमतौर पे एक या सवा घंटे से ज्यादा क्लास हो नहीं सकती, मजबूरी है। हाँ, सवाल जरूर आगे के वो भी अगले सेशन में अपन पूरे करेंगे, गौर करिएगा। और सप्ताह के अंदर दो दिन अपना जो है वो निश्चित रूप से किसी भी सब्जेक्ट पे लेके और अपन जो है लाइव आने का प्रयास भी निश्चित रूप से रहेगा। सीखी हुई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग क्या कहलाता है? आपको ध्यान हो, सीखी हुई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों के अंदर उपयोग करते हैं, इसको कहते हैं अधिगम का स्थानांतरण, अधिगम का अंतरण, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। जो सीखा, जैसे साइकिल चलानी सीख ली, स्कूटी सीखने में उसका उपयोग कर रहा हूं। हाँ बिल्कुल, वेरी गुड, बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं दो नंबर। अधिगम अंतरण बिल्कुल सही जवाब है विद्यार्थियों, अधिगम अंतरण बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर है। गौर करिए, समय एक घंटे से ऊपर हो गया, मेरे टेक्निकल एक्सपर्ट मुझे बार बार इंडिकेट कर रहे हैं कि सवा घंटा हो चुका है। चलिए बारह सवाल आज हमने किए हैं, लेकिन ये सेशन लगातार बना रहेगा, ये सेशन लगातार बना रहेगा। कोशिश ये रहेगी, देखो जब भी लाइव का शेड्यूल बनेगा तीन या चार बजे आपको यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट पे डाल देंगे कि ये लाइव है, आप देखिए। रेगुलर भी इसको कर सकते हैं, पर रेगुलर में कई बार क्या होता है, जैसे मैं रेगुलर का कह दूं और सात बजे कई बार कोई काम पड़ जाए, फिर बच्चे सर सात बजे कहा था आए नहीं, तो इसलिए थोड़ी सी ये फ्लेक्सिबिलिटी भी है, क्योंकि मैं साइकोलॉजी पढ़ता हूँ, साइकोलॉजी समझता हूँ, साइकोलॉजी समझाता हूँ। तो जब भी अपना लाइव होगा, ये सवाल अभी पचास सवाल की मेरी पीडीएफ है, निश्चित रूप से मैं इसको कल परसों के अंदर जैसे ही शेड्यूल लगाऊंगा इसको कंप्लीट करूंगा। धन्यवाद, वंदे मातरम। शेयर सभी जरूर, एक एक जने को शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, वंदे मातरम। आगे वाले सवाल कल की क्लास में या परसों जब भी शेड्यूल बैठेगा शाम के समय इसको और लेने वाला हूं आगे। धन्यवाद।